स्वागत है दोस्तों आप लोगों का हमारे इस बिटोर क्लाशेज में तो आज हम एक नएा मैथट लेके हैं स्कॉयर करने के लिए कैसा आप स्कॉयर को अपने माइंड में 2 या 3 सेकंड में कर पाएंगे तो चलिए सेकते हैं पर दोस्तों सेकने से पहले अप हमारा चैनल सबस्क्राइब कर लीजिए क्योंकि आपके समस्क्रेशन के कारणी हमें और ऐसे वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता है और हम हम ट्राइ कर रहे हैं कि आपके पास ज्यादा से ज्यादा वेडियो और लेक्चर्स भेज़ पहें कि आप जल्दी जल्दी सक्टेस्फुल होगा तो चलिए सुरू करते हैं है तो अब हम सीखेंगे कि किसी भी टू डिजिट नंबर का स्कॉायर कैसे करते हैं कि अग्दम तुरंट से चल्म एक्जामपल ले लेते हैं 23 का तो अगर आप डायकली मल्टिप्लाई करने जाओगे तो काफी टाइम लेगा 23 करके पर अगर आप तुरंट इसको लिख ले और इसको माली तीन सेकंड में करने तो कैसे करेंगे तो इसका तरीका आप ऐसे लिख स लग यह हुआ है यह हो गया स्कॉयर निकल गया हमारा तो यह स्कॉयर हमने कैसे निकाला है अभी आपको यही हम सिखाएंगे कि कैसे इस चीज को तुरंट निकाला जाए ठीक है तो अगर आप देखिएगा इस नंबर में एक फॉम है यह आपका यूनिट डिजिट है और यह आपका टैंथ डिजिट है ठीक है तो आप सबसे पहले क्या करिएगा इससे स्कॉयर लिजेए वाने दो टुविंटी थ्री है तो टुविंटी थ्री के नंबर पहला जो टैंथ प्लेस पर उसका स्कॉयर कर लिजे और श्लैस एक देदीजे यह दोनों टैंथ प्लेस और यूनिट प्लेस हो गया यह टू हमेशा लगेगा और लास्ट में यूनिट प्लेस पर नंबर उसका स्कॉयर करिया तो यह तो फॉर हो गया ठीक है अब लिखना में सा ट्राइक करिएगा इस से लिखने को मतब राइट से लेफ्ट आईएगा सबसे पहले कितना आगे आपका 9 अब यहां देखें आपका कितना है 3 x 2 6 6 x 2 12 तो आप 12 का 2 यहां लिख देंगे हाथ में हो जाएगा आपका 1 कैरी तो यहां पर कितना आगे 2 स्कॉयर प्लस 1 कितना आगे 5 तो इस तरह से आप कर सकते हैं यह बहुत ही जल्दी कर सकते हैं आपने दोस्तों के साथ शेयर करें थैंक्स पर वाचिंग फ्रेंड्स